नमस्कार दोस्तों, great to India YouTube channel में आपका स्वागत है। ये है फ्यूचर लर्निंग प्लेटफॉर्म। आज जो हमारा टॉपिक रहेगा राजस्थान के प्रमुख अभिलेख के बारे में। राजस्थान के history के अंदर जो भी प्रमुख अभिलेख है और उनसे जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो आज हम करेंगे। चलो वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, किस अभिलेख में गुर्जर प्रतिहारों का लक्ष लक्ष्मण का वंशज बताया गया है? कौन से अभिलेख के अंदर गुर्जर प्रतिहारों को लक्ष्मण का वंशज बताया गया है? ये कौन से अभिलेख में बताया गया है? ये बताया गया है ग्वालियर अभिलेख के अंदर। तो ग्वालियर अभिलेख कौन सा हमारा थर्ड ऑप्शन है जो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट, निम्न में से किस राजपूत राजवंश पर बिजोलिया अभिलेख का प्रकाश डालता है? बिजोलिया अभिलेख का राजपूत राजवंश पर कौन सा अभिलेख प्रकाश डालता है वो हमें बताना है। तो ये डालता है अपने चौहान। कौन सा चौहान वंश है जो बिजोलिया अभिलेख पर प्रकाश डालता है। नेक्स्ट, एकलिंग शिलालेख का लेखक, एकलिंग का जो शिलालेख है उसका लेखक कौन है वो हमें बताना है। तो ये कौन है? महेश्वर। महेश्वर है जो एकलिंग शिलालेख का लेखक है। नेक्स्ट, वह अभिलेख जो प्रतिहारों का इतिहास बताता है, प्रतिहारों का इतिहास बताने वाला कौन सा अभिलेख है वो हमें बताना है। तो प्रतिहारों का प्रतिहारों का इतिहास किसमें लिखा है, कौन से अभिलेख में लिखा है वो बताना है। तो ये लिखा हुआ है मंडोर शिलालेख के अंदर। किसके अंदर? मंडोर शिलालेख है जिसके अंदर प्रतिहारों का इतिहास लिखा हुआ है। नेक्स्ट, गोसुन गोसिंडी शिलालेख किस लिपि में है? गोसुंडी शिलालेख है ये कौन सी लिपि के अंदर बना लिखा गया है? ये लिखा गया है ब्राही लिपि के अंदर। कौन सी लिपि के अंदर? ब्राही लिपि के अंदर गोसुंडी शिलालेख लिखा गया है। नेक्स्ट, गोसुंडी शिलालेख की भाषा कौन सी है? गोसुंडी शिलालेख है उसकी भाषा कौन सी है? ये भाषा है संस्कृत भाषा में लिखा गया है। कौन सी भाषा में लिखा गया है दोस्तों? संस्कृत भाषा में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा अभिलेख चित्तौड़ के प्रारंभिक इतिहास का प्रकाश डालता है? चित्तौड़ के प्रारंभिक इतिहास के बारे में प्रकाश कौन सा अभिलेख डालता है वो हमें बताना है। ये अभिलेख डालता है अपना मानमोरी अभिलेख। कौन सा अभिलेख? मानमोरी अभिलेख है जो चित्तौड़ के प्रारंभिक इतिहास के बारे में बताता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा सेकंड नंबर है जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, हाडी रानी क्रमावती द्वारा जौहर में प्रवेश करते समय दिए गए भूमि अनुदान की जानकारी का स्रोत कौन सा ताम्रपत्र है? कौन सा अभिलेख है या ताम्रपत्र कह दो। ये किसमें दिया गया है? ये दिया गया है अपने पूर्व के ताम्रपत्र में। कौन से ताम्रपत्र में? पूर्व के ताम्रपत्र के अंदर हाडी रानी द्वारा जौहर प्रवेश में करते समय जो भूमि अनुदान की जानकारी दी गई है वो दी गई है पूर्व के ताम्रपत्र के अंदर। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ जयपुर की स्थापना एवं शहर की नगर निर्माण योजना की जानकारी देता है? जयपुर की स्थापना और शहर की नगर निर्माण योजना की जानकारी कौन से अभिलेख में दी गई है वो बताना है। ये दी गई है अपने बुद्धि विलास के अंदर। किसके अंदर? बुद्धि विलास के अंदर जयपुर की स्थापना और जयपुर शहर की नगर निर्माण योजना के बारे में जानकारी दी गई है। नेक्स्ट, घटियाल शिलालेख। घटियाल शिलालेख है जो किस प्रतिहार नरेश की उपलब्धियों का वर्णन करता है? घटियाल शिलालेख कौन से प्रतिहार नरेश उपलब्धियों का वर्णन करता है? ये करता है अपने कुकुक। किसका? कुकुक का वर्णन करता है। नेक्स्ट, राजपूतों की उत्पत्ति अग्निकुंड से बताने वाला ग्रंथ कौन सा है? राजपूतों की उत्पत्ति अग्निकुंड से बताने वाला ग्रंथ कौन सा है? वो ग्रंथ है अपना पृथ्वीराज रासो। इसमें बताया गया है कि राजपूतों की उत्पत्ति कहां से हुई है? अग्निकुंड के अंदर से। कहां से? अग्निकुंड के अंदर से। नेक्स्ट, सिवी जनपद। सिवी जनपद उल्लेख का सर्वप्रथम स्रोत किसने दिया था? सिवी जनपद उल्लेख का सर्वप्रथम स्रोत किसने दिया था? ये दिया था अपने सिक्के के। किसका दिया था? सिक्के का। किसका? सिक्के का। नेक्स्ट, मंडोर अभिलेख किस राजा की प्रस्तुति है? मंडोर अभिलेख है वो कौन से राजा की प्रस्तुति है? ये प्रस्तुति है अपने बाहुक की। किसकी? बाहुक की। नेक्स्ट, निम्न में से किस शिलालेख से ज्ञात होता है कि विग्रह राज चतुर ने दिल्ली को अपने अधीन किया था? कौन से शिलालेख से पता चलता है कि विग्रहराज चतुर ने दिल्ली को अपने अधीन किया था? ये शिलालेख कौन सा था? ये शिलालेख था बिजोलिया का शिलालेख। कौन सा शिलालेख? बिजोलिया का शिलालेख। नेक्स्ट, गादिया सिक्के किस राज्य से संबंधित हैं? गादिया सिक्के कौन से राज्य से संबंधित हैं? ये राज्य था अपना उदयपुर। उदयपुर है जो गादिया सिक्के के बारे में संबंधित हैं। नेक्स्ट, राजस्थान में भागवत संप्रदाय के प्रभाव की पुष्टि करने वाला अभिलेख है। भागवत संप्रदाय के प्रभाव की पुष्टि करने वाला अभिलेख कौन सा है? ये अभिलेख था अपना गोसुंडी अभिलेख। कौन सा अभिलेख? गोसुंडी अभिलेख। नेक्स्ट, सोमेश्वर के इतिहास का स्रोत है। सोमेश्वर के इतिहास का स्रोत किसमें लिखा गया है? ये लिखा गया है अपने पृथ्वीराज विजय के अंदर। किसके अंदर? पृथ्वीराज विजय के अंदर। नेक्स्ट, इतिहास के सबसे प्रमाणिक स्रोत हैं। इतिहास के सबसे प्रमाणिक स्रोत कौन सा है? ये स्रोत है अपने पुरातात्विक स्रोत के अंदर इतिहास का सबसे प्रामाणिक स्रोत है। नेक्स्ट, कछवा शासकों की किस राजधानी का वर्णन आमेर शिलालेख में है? कछवा शासकों की किस राजधानी का वर्णन आमेर शिलालेख के अंदर है? ये शिलालेख कौन सा है? ये सॉरी कछवा शासकों की किस राजधानी का वर्णन आमेर शिलालेख में है? ये कौन से कछवा शासक थे? ये शासक थे अपने जमवा रामगढ़ के। कौन से? जमवा रामगढ़ के। नेक्स्ट, अजमेर से प्राप्त बडली शिलालेख में किस धर्म की जानकारी मिलती है? बडली शिलालेख के अंदर कौन से धर्म की जानकारी मिलती है? ये जानकारी मिलती है जैन धर्म की। कौन से? जैन धर्म की। नेक्स्ट, किस शिलालेख को कर्नल जेम्स ने इंग्लैंड ले जाते समय समुद्र में फेंक दिया था? कर्नल जेम्स टॉड ने इंग्लैंड ले जाते समय कौन से शिलालेख को समुद्र के अंदर फेंक दिया था? ये फेंक दिया था मानमोरी शिलालेख को। कौन सा शिलालेख को? मानमोरी शिलालेख को इंग्लैंड ले जाते समय समुद्र में फेंक दिया था। नेक्स्ट, अकबर की चित्तौड़ विजय के उपरांत मेवाड़ में मुगल शासकों के सिक्के जारी हुए, जिन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें कहा जाता है सिक्का एल ची। क्या कहा जाता है? सिक्का एल ची। नेक्स्ट, डिंगला, बिडरिया, नाथद्वारिया है। बिंडला, बिडरिया और नाथद्वारिया क्या है वो बताना। तो ये क्या है? ये है मेवाड़ में प्रचलित तांबे के सिक्के। क्या होते हैं? मेवाड़ में प्रचलित तांबे के सिक्के, उनको डिंगला, बिडरिया और नाथद्वारिया कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से असंगत युग में, इसमें से असंगत युग्म में बताना है। तो देखते हैं, जारसाई जयपुर राज्य गलत, जारसाई जयपुर राज्य ये सही है, विजयशाही बीकानेर राज्य ये गलत है, दिनसोपाक चाहमान वंश ये राइट है, डिबुसाई मारवाड़ राज्य तो ये राइट है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा सेकंड नंबर, ये हमारा असंगत है। नेक्स्ट, किस अभिलेख में सांबर तथा अजमेर के चौहानों का वत्स गोत्रीय ब्राह्मण बताया गया है? वत्स गोत्रीय ब्राह्मण कौन से अभिलेख के प्रस्तुति या अभिलेख में बताया गया है? ये बताया गया अपने बिजोलिया का शिलालेख के अंदर। किसके अंदर? बिजोलिया का शिलालेख के अंदर। नेक्स्ट, वह अभिलेख जिसमें सांबर के चाहमान शासकों की उपलब्धियों का वर्णन किया गया है। अजमेर, वह अभिलेख जिसमें सांबर के चाहमान शासकों की उपलब्धियों का वर्णन किया गया है, वो अभिलेख कौन सा था? वो अभिलेख था हर्षनाथ मंदिर अभिलेख। कौन सा अभिलेख? हर्षनाथ मंदिर अभिलेख। तो यह ऑप्शन अपना थर्ड नंबर ऑप्शन है जो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट, कृष्ण भट्ट द्वारा रचित जिसमें हल्दीघाटी युद्ध का वर्णन किया गया है वो कौन सा है? वो है अपना कौन सा? ये हो गया जगन्नाथ प्रस्तुति के अंदर। क्या किसके अंदर दिया गया है? जगन्नाथ प्रस्तुति के अंदर कृष्ण द्वारा रचित अभिलेख जिसमें हल्दीघाटी युद्ध के बारे में वर्णन किया गया है।
नेक्स्ट, निम्न में से असत्य कथन को छाटिए। इनमें से असत्य कथन है उसको छाटना है। देखते हैं, बिजोलिया अभिलेख में सांभर एवं अजमेर के चौहानों का वर्णन हुआ है, तो ये सही है अपना। बिजोलिया अभिलेख में आदि पुरुष वासुदेव चाहमन का पाँच सौ इक्कीस ईस्वी में शाकंभरी में चाहमन चौहान राज्य एवं सांभर झील का निर्माणकर्ता बताया गया है, तो ये भी ऑप्शन सही है। रणकपुर प्रस्तुति का प्रस्तुतिकार कृष्ण भट्ट था, ये अपना गलत है। कुंभलगढ़ प्रस्तुति प्रस्तुतिगढ़ महेश मेवाड़ के महाराणाओं की वंशावली को विरुद्ध रूप से जानने का महत्व साधन है, तो ये अपनी सही है। तो इसका जो दोस्तों सही आंसर हो जाएगा थर्ड नंबर है जो अपना असंगत हो जाएगा, यह असत्य कह लीजिए। नेक्स्ट, कीर्ति स्तंभ प्रस्तुति के संदर्भ में निम्न में से सत्य है। कीर्ति स्तंभ के प्रस्तुति के संदर्भ में निम्न में से क्या सत्य है वो हमें बताना है। तो देखते हैं, जैसे इसका प्रशस्तिकार महेश भट्ट था, ये राणा कुंभा की प्रशस्ति थी, तो ये गलत है। प्रशस्ति में कुंभा द्वारा रचित ग्रंथ है उसकी उपाधियों के बारे में बतलाया गया है, ये भी गलत। प्रशस्ति में कुंभा द्वारा मालवा एवं गुजरात की संयुक्त सेना को परास्त करने में विजय के उपलक्ष्य में चित्तौड़ में विजय स्तंभ के निर्माण का उल्लेख हुआ है, तो ये भी गलत। तो ये तीनों ऑप्शन अपने सही हो जाएंगे। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा फोर्थ नंबर है जो राइट आंसर हो जाएगा, ये तीनों सत्य है अपने। नेक्स्ट, राज सिंह प्रस्तुति के संदर्भ में निम्न में से असत्य बताना है, असत्य कथन हमें बताना है। तो देखते हैं, इसका प्रस्तुतिकार रणछोड़ भट्ट तेलंग था जिसे सोलह सौ छिहत्तर ईस्वी में राज सिंह के समय स्थापित करवाया गया था, ये हमारा सत्य कथन है। ये राजसमंद झील की नौ चौकी की पाल पर 25 शिलाओं की उत्कीर्ण विश्व की सबसे बड़ी प्रशस्ति अभिलेख है, ये भी सत्य है। इसमें महाराणा अमर सिंह द्वारा की गई मुगल मेवाड़ संधि का वर्णन है, ये भी सत्य है। लास्ट ऑप्शन, अभिलेख में कहा गया है कि राजसमंद झील का निर्माण अकाल राहत कार्यों के तहत अमर सिंह द्वारा करवाया गया है, तो ये हमारा असत्य हो जाएगा। नेक्स्ट, बीकानेर शासकों की उपलब्धियों का वर्णन किस प्रशस्ति में किया गया है? ये किस प्रशस्ति में किया गया है? ये किया गया है राय सिंह प्रशस्ति में। अशोक का राजस्थान में स्थित वह अभिलेख जिसमें अशोक बुद्ध धर्म में अपनी आस्था प्रकट करता है, ये किसमें करता है? ये करता है अपने विराटनगर में। नेक्स्ट, किस अभिलेख में गुर्जर प्रतिहारों का मंडोर में अपना शासन स्थापित करना बताया गया? कौन से अभिलेख के अंदर गुर्जर प्रतिहारों का मंडोर में अपना शासन स्थापित करने के लिए बताया गया है? ये बताया गया अपने घटियाल अभिलेख में। कौन से अभिलेख में? घटियाल अभिलेख के अंदर। नेक्स्ट, निम्न में से सत्य कथन है, इनमें से सत्य कथन के बारे में बताना है। तो देखते हैं, अजमेर के ढाई दिन के झोपड़े से बारह ईस्वी का एक अभिलेख प्राप्त हुआ है जिसमें उन लोगों के नाम दिए हैं जिन्होंने इस मस्जिद का निर्माण करवाया है। तो ये सत्य है। नेक्स्ट, चित्तौड़ में 1325 ईस्वी का एक अभिलेख मिला है जिसमें चित्तौड़गढ़ का नाम खिरजाबाद बताया गया है। सही है ये भी। कोटा जिले के सोलह ईस्वी में शाहाबाद अभिलेख से औरंगजेब समय की कर व्यवस्था की जानकारी मिलती है, ये भी सत्य है। तो ये तीनों सत्य है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा फोर्थ नंबर, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट, जाटशाही सिक्का कौन सी रियासत से संबंधित है? जाटशाही जो सिक्का है कौन सी रियासत से संबंधित है? ये रियासत से संबंधित है जयपुर रियासत से। कौन सी रियासत से? जयपुर रियासत से। नेक्स्ट, मालव सिक्के मिले हैं। मालव सिक्के कहां से मिले? ये मिले अपने मालवगढ़ के नालीसर से। कहां से? मालवगढ़ के नालीसर से। नेक्स्ट, प्राचीन सिक्कों के संबंध में सत्य कथन बताना है। इनमें से सत्य कथन के बारे में बताना है। तो देखते हैं, सिक्के राज्य की सीमाओं को निर्धारित करने में सहायक होते थे, सही है, सत्य है ये भी। सिक्कों से तत्कालीन भाषा की जानकारी होती है, सत्य है ये भी। सोने व चांदी के सिक्के आर्थिक प्रगति के प्रतीक माने जाते थे, ये भी सत्य है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा फोर्थ नंबर, उपरोक्त सभी, ये तीनों ऑप्शन सत्य हैं। नेक्स्ट, ग्यारह सौ बारानवे ईस्वी का चौहानों का एक सिक्का अजमेर से में मिला है। इस सिक्के पर क्या लिखा है वो बताना है। क्या लिखा है इस सिक्के पर? लिखा है एक तरफ मोहम्मद गोरी जो मोहम्मद बिन साम, वो दूसरी तरफ पृथ्वीराज चौहान का नाम अंकित है। क्या है? मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान का नाम इस पर अंकित है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा फर्स्ट नंबर। नेक्स्ट, निम्न में से किस क्षेत्र में पंचमार्क सिक्कों के बारे में सबसे पहले साक्ष्य प्राप्त हुआ था? कहां से पंचमार्क सब सिक्कों के बारे में सबसे पहले साक्ष्य प्राप्त हुआ था? ये प्राप्त हुआ था अपने राजस्थान से। कहां से? राजस्थान से। नेक्स्ट, निम्न में से सुमेलित नहीं है। इसमें से जो राज्य एक तरफ राज्य दे रखे हैं दूसरी तरफ सिक्के दे रखे हैं वो सुमेलित नहीं है, वो हमें बताना है। धौलपुर तमसाशाही सिक्का सही है, बीकानेर गजशाही सिक्का सही है, बांसवाड़ा के अंदर सालिम शाही और लक्ष्मण शाही सिक्का सही है। वो जो लास्ट है सलूम्बर जाट शाही सिक्का, ये अपना गलत है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा फोर्थ नंबर। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एवं सब्सक्राइब जरूर करें। Thank.